बाबरी विद्वन्स मामले में लखनों में CBI की विशेश कोड़ द्वारा लाल किष्णा अडवानी उमा भारती जैभान सिंग पवया सहित 32 व्यक्तियों को बरी किये जाने का स्वागत किया गया है CM शिवरा सिंग चोहान ने कहा एक बार फिर सत्य की जीत हुई है अड़ालत ने बाबरी कांड में 32 आरोपियों को बरी कर दिया है इसके बाद मधिप्रदेश के CM शिवरा सिंग चोहान ने ट्विट पर कहा कि सत्य परेशान हो सकता है किन्तु पराजित नहीं आज एक बार फिर सत्य की जीत हुई है भाजपा के वरिष्ट नेता केलाश विजवर्गे ने ट्विट कर सत्य मेव जयते लिखा है मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान ने कहा कि सत्य परेशान हो सकता है किन्तु पराजित नहीं बाबरी ठाचा विधवन्स मामले में CBI कोर्ट के फैसले से यही साबित हुआ है इस मामले में भाजपा के वरिष्ट नेताओं और संतों पर सभी आरोग जूटे और राजनीती से प्रेरित थे यह फैसला एतिहासिक और स्वागत योग्य है अंततहफ सत्य की विजय हुई है ततकालीन कॉंग्रेस की सरकार ने पूर्वा ग्रहसे ग्रहसित होकर हमारे सं महात्मा बरिष्ट नेतागां उन पर जूटे आरोग लगाए थे वो आरोग निर्मूद थावित हुए है दूद का दूद और पानी का पानी है विजए अदालत के फैसले से हो गया है हम पोर्ड के फैसले का स्वागत करते हैं रबिंदरनाथ तेगो उनिवर्सटी फॉर्मली नोन अस आइसेट यूनिवर्सटी पाइन इस इस प्रेटि इंडस्टी रेडिए प्रफेशनल्स जोई इंडिया स्प्रेमियर स्किल बेस्टी रबिंदरनाथ तेगो उनिवर्सटी तंगी टीस्वार लहरियों से संस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पिढ़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकडंडियों से सडकों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राज़्टीती से कूट मीती ता दखन न्यूज आपके हट आप देख रहे हैं दखन न्यूज